मैं इस वक्त डूओमो के सामने जो बाप्टिस्ट्री है उसके ब्रॉंज के जो डोर्स हैं उनके सामने खड़ा हूं यह आपको पीछे ब्रॉंज के पैनल से दिख रहे हैं हुआ यह था कि कई लोग कहते हैं कि रेनेसांस बास्तब में 1401 को शुरू ही थी 1401 को तब हुआ यह कि फ्लोरेंस ने एक कॉम्पिटिशन रखा कि यह जो बाप्टिस्ट्री है इसके जो डोर हैं उन्हें डिजाइन करने के लिए एक आर्टेस्ट दूर रहे हैं तो उस कॉम्पिटिशन में लोरेंजो गेबर्टी ने ब्रूरनेल एसकी को हरा दिया उसके बाद दौनों की 10 स सालों तक राइवैलरी चलती रही तो जो लोरेंजो गेबर्टी था उसने इस वाली बाप्टिस्ट्री करें यह वाला नहीं दूसा पीछे की तरफ का एक दोर है वह डिजाइन करा जब उसने वह डिजाइन कर दिया सक्सेस्फुली और अच्छे से किया तो फिर उसे कमिश किया गया कि अब आप इस वाले गेट को डिजाइन करो यह जो आप गेट देख रहे हो यह ओजनल नहीं है ओजनल गेट डूमो के दूसरी साइड जो डूमो